तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपनी डिस बनाना तो यहां पर मैंने अमूल मोती का एक लीटर दूद लिया हुआ है जो कि बहुती गाड़ा होता है अगर आपके पास में नहीं है आप किसी गाओं में है तो आप भैस का दूद भी इस्तमाल कर सकती हैं दोस्तों तो इसी एक अच्छा सा डो बना के तयार करेंगे मतलब ऐसा डो आपको बना के तयार करना है जैसे हम पूड़ी बनाते हैं तो पूड़ियों का जो डो होता है वो काफी हार्ड होता है सौफ्ट नहीं होता है तो बिलकुल हमें हार्ड सा एक डो बना के तयार कर लेना है दोस्त अब हम इसे ढखकर रख देंगे पांच से दस मिनट के लिए और इसकी अब रोटी बना लेते हैं इसकी जो रोटी बनानी एक बड़ी सी रोटी बनाएंगे दोस्तों इसकी हम और एक बड़ी सी रोटी बनाने के बाद में बहुत ही ज्यादा मोटी नहीं होनी चाहिए बहुत नमक पारे ताइप के जो यहाँ पीसे करेंगे दोस्तों और इसे 5-10 मिनट तक पकाएंगे जो हमारा दूद और जाएगा और इसके पीसे से यहाँ पर आजेंगे पिर इसके आप अपने टेस्ट के नाउस्सार रहें, यहाँ पर मैंने चीनी एट कि वही है, चीनी मैंने तीन चंमस ले रखी ती ही है, इसे हमारे चीनी अच्छे से miks हो जा रही है, इसके बाद हम यहाँ पर थोड़ा सा इलायची पाउडर एट करेंगे, आप के पास इलाय और आपको कैसे पता चलेगा कि यह पक गया है तो सबसे पहला जो इसका step होता है दोस्तों हमें एक पीस उठाना उसको प्रेस करके देखने अगर वह बिल्कुल हार्ड हो गया है तो इसका मतलब कि आप हमारा यह पक गया है तो यहां पर मैंने यह देखी एक पीस उठाया इस इसे हाथ से हमने प्रेस किया मतलब कि आराम से नहीं थोड़ा सा इसको महिनत लग रहे है इसको इसे प्रेस करने मतलब यह हार्ड हो गया मतलब यह अच्छे से हमारा पक गया है तो अभी इसे हम अलग कर लेते हैं इसके उपर आप गार्निशिंग कर सकते हैं काजू बादा को खिला सकते हैं और healthy भी है सुभा के breakfast में भी यूज कर सकते हैं और धीर सारी मैं ऐसी रेसेपी और लेकर आँ आपके लिए आपके लिए प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले ताकि ऐसी धीर सारी रेसेपी आपको मैं आपके लिए में लाती रहूं और आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सकें थैंक्यू सो मच दोस्तों